Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhary, I am Dr. Cataract and Refractive Surgeon आज आपसे बात करूँगा पांच ऐसी चीजों के बारे में जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप चश्मा हटवाने की सर्जरी प्लान कर रहे हैं देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा है, इसको दो पांच में बनाऊँगा एंड तक देखिएगा बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो में देखिए आजकल हो क्या रहा है कि मैं रोज पेशेंट से बात करता हूँ प्राक्टिस में जो चश्मा हटाने आते हैं कोई शौक के लिए हटवा रहा है, कोई अच्छा दिखने के लिए हटा रहा है किसी को पुलिस में जाना है, किसी को आर्मी में जाना है कोई medical exam clear करने के लिए चश्मा हटा रहा है देखिए ये सारे लोग जो चश्मा हटाने आते हैं इनकी सबसे बड़ी problem ध्यान दीजेगा जो patient चश्मा हटवाने आ रहा है उसकी सबसे बड़ी problem चश्मा नहीं है उसकी सबसे बड़ी problem है confusion देखिए हो क्या रहा है कि जो चश्मा हटाने की technology है वो इतनी fast pace पे advance कर रही है इ कि एक doctor जो आंखों का doctor नहीं है उसके लिए भी समझना मुश्किल हो जाता है कि इतनी सारी technologies आगे हैं आज का चश्मा हटाने की तो एक आम आदमी के लिए कितना मुश्किल रहता होगा तो आज जो मैं वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ उसमें मेरी कोशिश यही है मेर का effort यही रहेगा कि एक simple एक honest एक साधारन तरीके से आपको एक transparent opinion देपाऊं देखिए हो क्या रहा है कि जो चश्मा हटाने की technology है यह पिछले 25 सालों में बहुत advance हो गी है देखिए अगर आपको ध्यान हो 25 साल पुराना फोन वो जो नोकिया का इतना बड़ा फोन होता था ए उसमें आप सिर्फ calling कर सकते थे और आज वही phone जो है एक touchscreen phone बन गया है उसी में आपकी calling भी है उसी में आपके messages भी है WhatsApp भी उसी में है internet भी उसी में है music भी उसी में alarm clock भी उसी में है तो एक ही phone में आज किता सारे features आ गया है तो ऐसे ही जो चश्मा हटाने की technology है ना यह 25 साल मे बहुत advance हो गई है और इसमें नए नए features आड हो गया है और features के अगर बात करें तो basically advancement जो है वो safety में हुई है कि जो नए technologies है वो जादा safe हो गई है वो इसकी visual quality में हो गई है कि जो नए technology है उसमें जो quality of vision है जो sharpness of vision है वो प्राइं technology से आज कल बहुत better आती है और जो recovery है जो healing time में वो बहुत fast हो गया है तो आज कल जो latest technologies है ना उसकी जो recovery है वो instant होती है कि आपने आज कर आया और कल से आपको दिखना सब शुरू और परसों से आप अपने काम पर बुजा सकते हो तो आज कल जो patient चश्मा हटवाने आता है उसके पास basically ये 7 तरह के options होते हैं चश्मा हट करवाओ वरना मत कराओ देखिए जो एक best technology होती है जो एक latest technology होती है उसके अपने ही फैदे होते हैं अपने ही advantages होते हैं वो फैदे और advantages एक 20 साल पुरह technology में नहीं available है बट येस कुछ लोगों के लिए ये एक financial problem बन जाती है क्योंकि ये जो latest technologies इनका price थोड़ा से जादा होता हूँ कि अगर आप wait कर सकते हो थोड़ा सा wait कर लो 6 में wait कर लो एक साल wait कर लो थोड़े से पैसे कठे कर लो चश्मा हटाना जो है कोई बिमारी नहीं है चश्मा पहनना कोई बिमारी नहीं है अगर आप wait कर सकते हो तो wait कर लो लेकिन technology में compromise मत करो laser operation एक ही बार होता है बंदे क की लाइफ में और ये आंखे आपके next 50-60 साल चलनी हैं तो कुछ लोगों को जल्दी होती है किसी specific purpose से वो जल्दी कराना चाहते हैं तो उन लोगों को मैं ये बोलता हूं कि एक minimum standard अपनाओ उससे नीचे मत जाओ देखिए क्या होता है कि suppose कोई इंसान अपने पहली गाड़ी खरीदने जा रहा है तो उसके मन में एक minimum standard होता है minimum standard मतलब खरीदूँगा तो auto खरीदूँगा auto से नीचे नानो गाड़ी नहीं खरीदूँगा तो ऐसे ही laser में हम लोगों कहते हैं कि एक minimum standard करवाना चाहिए कि at least ये वाला तो करवाओ इससे नीचे मत करवाओ तो आजकल जो है minimum standard जो है SBK और SBK Q ये दोनों जो है minimum standard में आते हैं आजकल कि अगर आप चश्योहट आने की स इससे नीचे ना जाए तो एके करके इन technologies के बारे में discuss करेंगे हम सबसे पहले technology जो आती है उसका नाम है standard लेसिक और जो दूसरी technology आती है उसका नाम है aspheric लेसिक देखिए ये technologies बहुत जादा पुरानी हो गई है अब और hardly कोई doctor इससे suggest करता है और hardly कोई patient जो है इन technologies के लि रात को सड़क में निकले या किसी तेज रोशनी को देखें तो उन रोशनी के आसपास आपको रंग बिरंगे चलने जैसे नजर आ सकते हैं तो वह चीज बहुत disturbing हो जाते है इस technology में कई patients के लिए ठीक है एक option रखावा है क्योंकि ये technology बहुत सस्ती पढ़ती है अगर आप चाहे तो इसमें करीब 20-25,000 में दौनों आखों का operation हो जाता है लेकिन काफी complaints आती है बाद में जो इनको glare लगती है हेलो जाते हैं तो इस चकर में आजकर ये technology almost obsolete हो गई है और हम लोग अपने किसी patient को भी ये technology आजकर सजेस्ट नहीं करते है नेक्स technology जो आती है वो है SBK और SBK कस्टम क्यों जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि ये technology आजकल एक minimum standard बन गई है कि कोई patient चश्मा हटवाने की सोच रहा है तो मुसको कहते है कि minimum at least ये करवाना चाहिए इससे कम technology नहीं adopt करने चाहिए अच्छी technology है अच्छी results देती है बस problem ये है कि इस technology में एक blade यूज ह होता है और जब blade की बात आती है आंखों पर यूज करने के लिए तो patient कहीं न कहीं घवरा जाता है कि आंखे जो इतना एक delicate organ है body का उसमें blade चलेगा तो एक थोड़ा सा patient fear रहता है इस technology में और दूसरी problem ये है कि क्योंकि वो blade जो है एक हाथ से चलाया जाता है human hand से वो blade questionable हो जाती है तो यह एक minimum standard है ठीक है किसी को financial problem है तो यह करवा सकते हो अच्छे results हैं वैसे को problem ज्यादा आती नहीं है बट हां यह surgery जो है एक manual surgery है सब कुछ हातों से होता है laser का काम सिरफ laser चश्मा हटाना है बाकि सारा काम इसमें हातों से होता है blade का fear रहता है patient को तो इस चकर में यह technology popular है लेकिन इतनी popular नहीं है जितनी आजकल blade free technologies popular हो गई है इसके बाद जो आपकी technology आती है उसका नाम है blade free lessic यह technology तो थी एक revolution ला आने का laser से लेकिन जो blade use था वो अब खतम हो गया यह technology जो थी पूरी blade less हो गई completely blade less है कहीं कोई blade use नहीं होता है और क्योंकि इसमें blade use नहीं होता सारा काम laser से होता है तो इस technology की precision जो है वो बहुत जादा है जिसकी वाज़े से safety better है इसकी recovery better है और इसके जो visual outcomes है जो laser के बाद quality of vision मिलती है वो इस technology में better होती है देखिए इसके बाद जो technology आई ना उस technology का नाम था smile smile अब करीब 5 सल पुरानी हो गई है और blade free lessik जो है करीब 10 सल पुराना हो गया है देखिए जब smile introduce हुआ तो smile technology भी काफी popular हुई क्योंकि इसने दो नहीं चीज़ें introduce करी पहली introduction थी कि इस technology में कोई flap नहीं बनता पुरी flap less technology थी और दूसी चीज़ जो इसने introduce करी वो थी कि इस technology में कोई dry eye feel नहीं होती देखिए क्या होता था कि पुराने procedures दो थे जिसमें जो laser procedures थे उनमें क्या होता था लेजर के बाद patient को थोड़ी बहुत आंखों में dryness फील होती थी जिसकी वज़े से उसको दो तीन महीने जो है lubricating drops डालनी पड़ती थी तो smile की popularity थी इसी basis पे कि इसमें dryness नहीं होती लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब जब results सामने आ रहे हैं बहुत सारी studies हुई इस technology में कि actually जो technology कह रही है dry eyes नहीं होती या फिर flap नहीं बनता इससे कौनिया की strength जो है maintained होती है ये कितना सच है तो इसके उपर काफी research हुई और कुछ studies कहती है कि हाँ actually इसमें कुछ फैदा है कुछ studies कहती है कि इसमें कोई फैदा नहीं है तो आज तक हमारे पास कोई conclusive कोई ठोस ऐसा कोई सबूत नहीं आ पाया है कोई ठोस evidence नहीं है कि smile का actually कोई benefit है कि नहीं पुराएं technology blade free lasik से compared अच् technology का नाम था contura vision इस technology ने तो चश्मा हटाने की technology को पूरा revolutionize कर दिया इस technology ने एक तरह से आग लगा दी पूरी market में इस technology ने क्या करा कि इस technology ने दो SFA दे दिये आपको कि जो एक human की नजर है जो एक normal vision है human की जिसको 6 बटा 6 कहते है normal human vision होती है उससे जादा vision दे सकती है technology basically इस इसमें दो नए advantages introduce करें चश्मा हटाने के साथ साथ देखे अब तक हो क्या रहा था कि जो यह technologies थी ना जो smile थी, bleedless ले सिकती, SBK की हो गई, SBK हो गई, यह सारी technologies ना सिर्फ चश्मे का number हटाती थी, मतलब यह है कि जो आपको चश्मे के साथ अभी दिख रहा है वो ही आपको अब बिना चश्मे के दिखेगा laser कराने के बाद, लेकिन continuous vision ने क्या करा, इसने दो नए advantages इंट्रेड्यूस करें, वो advantages क्या थे कि पहला advantage था कि cornea की irregularities को ठीक करती है, और दूसरा जो है यह visual axis पर treat करती है, अब यह क्या होता है, देखे हमारी जो आंक है ना, इसमें दो तर करा है कि हम लोग pupillary axis से नहीं देखते हैं, हम लोग एक और axis से देखते हैं, जिसको कहते है visual axis, जो आंक का natural देखने का axis होता है, तो अभी तक सारी technologies जो थी, वो pupillary axis पे treatment based थी उनकी, लेकिन contura vision ने क्या करा, उसकी treatment अब pupillary axis से हटा के visual axis पे डाल दी, तो जब उसकी treatment एक natural जो देखने का axis है, उस पे होने लगी, तो visual quality बहुत बेटर होगी, दूसरी चीज, contura ने क्या introduce करी कि उसने cornea की irregularities को ठीक करना शुरू कर दिया, देखिए क्या होता है कि कोई भी surface आप ले लो, हाथ की surface ले लो, table की surface ले लो, कोई भी surface ले लो, उसको अगर आप बहुत, बहु ताके micro level पर देखेंगे, तो वो surface जो है, वो बिल्कुल smooth नहीं होती, कही न कहीं उस surface में roughness होती है, उसमें irregularities होती है, तो contura vision में अब क्या आया नया, कि अब हमारे पास technology आ गई थी, कि उन irregularities को आप map कर सकते हो, नाप कर उनको भी laser से आप बिल्कुल ठीक कर सकते हो, तो क् कि जो आँख एक imperfect optical system है, उसको laser ने बिल्कुल perfect कर दिया, तो उसकी वज़े से क्या हुआ कि एक तो आपको optical जो surface है, कौनिया की हो perfect हो गई, दूसरी इसकी treatment होगी visual access पे, तो इन सब चीजों से हुआ ये कि जो आपकी vision की quality आती है, जो नजर की quality आती है, उसको एक तरह से हम high definition कहते हैं, HD quality कहते हैं, जो बाकी procedures जो है, जिसे smile हो गया, blade free lesic हो गया, SBK, SB custom Q, इन सब में हम लों कहते हैं कि एक normal vision आती है, एक standard definition vision आती है, तो ये advantage होता है contura का, और देखिए जब कोई patient contura कराता है ना, तो उसकी नजर जो है ना, एक normal आदमी से जादा हो जाती है, देखि contura कराते हैं, तो contura में एक बहुत high chance होता है, कि आपकी vision 6-4, 6-3 और 6-5 इस तरह की vision आती है, एक normal आदमी से जादा vision आती है, इसको हम लोग कहते हैं, super vision, कि एक normal आदमी अगर 6-6 देखता है, तो contura vision में 6-5, 6-4, 6-3 एक super human vision हो जाती है, जो एक normal आदमी भी ने देख सकता, तो यह advantage आया है, नया contura में, और बहुत सारी research हुए है, इस technology में, इस technology को smile से compare करा गया, इस technology को blade free lasik से compare करा, सारे results में यही सामने आ रहा है, कि contura vision जो है, अभी तक का सबसे बड़ा revolutionary चश्मा हटाने की, यह technology जो है, 2020 तक सारी बाकी technologies को replace कर देगा, हर बंदा contura ही कराएगा क्योंकि इसमें इतने सारे advantages है, safety better है, vision quality better है, recovery, instant recovery है, आज करा है, कल से दिखना शुरू, दो दिन बात काम पर जाना शुरू, तो इतने सारे advantages जब इस इतने technology के आते हैं, तो एक revolution हो जाती है, जैसे जब iPhone आया था, तो एक revolution आया था, उसमें बाकी सारे phones को खतम कर दिया, हर बन्दय आईफोन चाहता था, क्योंकि इतने advantages थे, तो ऐसे ही contour vision के बारे में भी कहा जा रहा है, कि इतने सारे advantages आज technology के, कि 2020 तक ये जो procedure है, contour vision, ये पूरे दुनिया में एक default procedure बन जाएगा, हर patient को यही suggest करा जाएगा, और बाकी technologies जो है, जैसे पुराए technology time के साथ fade out हो जात को लूँगा, करवाओ, contour vision कराओ, उसके लावा को यहार मत कराओ, एक inferior technology को नहीं adopt करना चाहिए, operation आंग का एक ही बार होता है, आपकी जिन्दगी के साथ, इसको 50 साल और आपने इनी आखों के साथ जीना है, 7 साल इनी आखों के साथ जीना है, technology में compromise नहीं करना चाहिए, हमे pre-lasic workup test, basically क्या होता है, कि साता तरह के test होते हैं, जिसमें हम लोग कौनिया जो आपकी पुतली है, उसकी मुटाई नापते हैं, dry eyes के लिए चेक करते हैं, हम लोग आखों का pressure चेक करते हैं, चश्मे का नंबर चेक करते हैं, पुतली फिला के चश्मे का नंबर चेक करते हैं आपकी कौनिया की जो मैप्स होते हैं, वो निकाले जाते हैं, कहुंत साही तरह की इसमें जांचे होती हैं, ये देखने के लिए कि आपकी आंक जो है laser कराने के लिए fit है की नहीं, तो इस पे मैं अल्रेडी एक बहुत बड़ा वीडियो बना चुका हूँ, नीचे लिंक दि हैं, और सारा जो आपको डिटेल है, प्री लेसिक वरक टेस्ट के बारे में, उसमें वो समझ आ जाएगा, तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स वीडियो बनाऊंगा, उसमें डिसकस करूँगा, कि laser से पहले किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, laser के बाद किन चीजो देखिए, मैं चाहता हूँ कि यह जो मैं वीडियो बनाता हूँ ना, यह अगर कोई फैमिली, आपका कोई फैमिली में कोई रिष्टदार है या कोई फ्रेंड है, और किसी को नीड है इन वीडियो की, किसी को रिग्वाइमेंट है, इस नॉलेज की, तो उनसे आप ज़रू बेखिए आपको सून